हम कहते हैं इंसान बहान होता है पर इंसान महान नहीं होता वहाँ अपने करम से महान बनता है कुछ ऐसे लोग हमारे बीच रहते हैं जो भीर से जुदा होकर अपनी अलग पहचान बनाते हैं गैलिलियो गैलिली मुझे नहीं लगता इस नाम का कोई परिचे देनी की ज़रूरत है गैलिलियो डी बिनसेंजो बनावटी डी गैलिली एक इतालवी खगुल शास्त्री भौतिकी विज्ञानी और इंजीनियर थी जिने कभी-कभी पीसा से पॉलिमेट के रूप में वर्नित किया जाता था गैलिलियो को अव लोकन खगोल विज्ञान का पिता, आदोनिक भौतिकी का पिता, वैज्ञानिक पद्धिती का पिता और आदोनिक विज्ञान का पिता कहा जाता है गैलिलियो का जन्म पीसा इटली में 15 फरवरी 1564 को हुआ था बिंसेंजो गैलिली के 6 बच्चों में से पहला एक लुटेनिस्ट, संगीतकार और संगीत सिधानकार बने और गियूलिया अमान थी जिन्होंने शादी की थी 1562 में गैलिलियो स्वैम एक खुशल लुटेनिस्ट बन गये और उन्होंने अपने पिता से स्तापित अधिकार के लिए संधे की शुरूआत जल्दी सीख लिए गैलिलियो के 5 भाई बैनों में से 3, 6 वेवस्ता में ही जिवित रहे सबसे छोटा माइकल एंजिलो एक लुटेनिस्ट और संधीत कार भी बन गया जिसने अपने पूरी जीवन के लिए गैलियो के वित्वोज में योगदान दिया माइकल एंजिलो अपने पिता के वादा किये गए दहेज में अपने भाई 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 को अपना उचित हिसा देने में असमर्थ थी जो बाद में देभुकतान के लिए कानुने पायों की तिलाश करने का प्रयास करेंगी माइकल एंजिलो को कभी-कभी अपने संगीत प्रयासों और ब्रह्मन का समर्थन करने के लिए गैलियो से दन उधार लेना पड़ता था इन वित्वोजों ने गैलियो की अविशकारों को विक्सित करने की प्रारंबिक एक्षा में योगदान दिया होगा हो सबता है जो उन्हें अतिरिक्त आय लाएगा इस मनुष्य ने ऐसी ऐसी रचना की है जिनके बारे में कलपना करना भी मानव बुद्धी के लिए कठेन है Galilio studied speed and velocity, gravity and freefall, the principle of relativity, inertia, projectile motion and also worked in applied science and technology describing the properties of pendulums and hydrostatic balances. He invented the thermoscope and various military compasses and used the telescope for scientific observation of celestial bodies. His contribution to observational astronomy include telescopic confirmation of the phases of Venus, observation of the four largest satellites of Jupiter, observation of Saturn's rings, and analysis of sunspots. Despite being a genuinely pious Roman Catholic, Galileo fathered three children out of wedlock with Marina Gamba. They had two daughters, Virginia and Livia and a son, Vincenzo, born around 1606. Her manushriya apne saath kairas lekar aata hai aur kai raas tafan kar jaata hai. Galileo tended to refer to himself only by his given name. At the time, surnames were optional in Italy, and his given name had the same origin as his sometimes family name, Galilei. Both his given name and family name ultimately derived from an ancestor Galileo Benauti, an important physician, professor, and politician in Florence in the 15th century. Galileo Benauti was buried in the same church, the Bellisio of Santa Cruz in Florence, where about 200 years later, Galileo Galilei was also buried. Thank you! झाल झाल झाल